हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी आलू बैंगन का चोखा। और आज के चोखे की खास बात ये है कि हम इसे कुकर में बनाएँगे तो ये झटपट बन के तैयार होता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Aloo Baigan Ka Chokha बनाने मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, जिन्हें छील करके ऐसे दो टुकड़े में काट लिया हुआ है। बड़े बड़े टुकड़े ही रखने हैं, छोटे करने की ज़रूरत नहीं है। और एक बड़े साइज़ का बैगन था जिसे हमने ऐसे कट कर लिया हुआ है। हम क्या करेंगे कि इसका छिलका निकाल देंगे। आप चाहें तो कट करने से पहले ही इसे छील सकते हैं, क्योंकि हम चोखा बना रहे हैं तो इसमें छिलके की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसे कुकर में डालेंगे। तो आलू और बैगन को मैंने पहले कुकर में डाला हुआ है। दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं जिन्हें हमने बीच से काट के डाला हुआ है, बस दो टुकड़े में काट के डाल दीजिए। सात से आठ लहसुन की कलियाँ और तीन से चार हरी मिर्च को हमने ऐसे तोड़ के डाला हुआ है। नमक डाल देंगे, बाकी हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है। आपको तेल वगैरह पानी वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और हम इसे गैस पे रख करके एकदम धीमी आंच में, बिल्कुल धीमी आंच में एक सीटी आने तक या हल्की सी सीटी बनने तक इसे आपको पकाना है। तो ये देखिए, जैसे ही सीटी हल्की सी बनने लगती है तो आप इसे धीमी आंच में पाँच से छः मिनट तक पका लीजिए। गैस बंद कर दीजिए और इसके बाद इसका प्रेशर अपने आप ही ख़त्म होने दीजिए। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको तेज़ आंच पे इसे नहीं पकाना है। आप देख सकते हैं कि जो आलू, बैंगन, टमाटर सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं और आप इसमें थोड़ा सा पानी भी देख पा रहे होंगे, क्योंकि टमाटर में बहुत सारा पानी होता है तो आपको इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप देख पा रहे होंगे कि कुकर भी बिल्कुल नीचे से जला नहीं है और सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं। अब क्या करेंगे कि टमाटर के छिलके जो हैं वो अलग हो जाते हैं, तो बस उसे ऐसे निकाल देना है। ये देखिए, टमाटर के छिलके हम ऐसे निकाल देंगे। अब आलू, बैंगन, टमाटर सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मैश करना है। तो यहाँ पर मैंने ये पोटैटो मैशर लिया हुआ है, इससे हम सारी चीज़ों को अच्छे से मैश कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से बढ़िया से मैश कर लीजिए। अगर आपको एकदम मैश वाला चोखा पसंद है तो अच्छे से मैश कर लीजिएगा। अगर चाहते हैं कि थोड़े से टुकड़े रहें तो इसे कम मैश कीजिएगा। एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे हम इसमें। दो हरी मिर्च को हमने बारीक काट के डाला हुआ है। तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, क्योंकि मिर्च हमने पहले भी डाली थी। आधा टमाटर हमने ऐसे छोटे टुकड़े में काट के डाला हुआ है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और मुझे इस चोखे में अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, तो एक छोटा टुकड़ा मैंने अदरक का लिया था, उसे ऐसे ग्रेट करके डाला हुआ है। और इसी के साथ साथ हम इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक हमने पहले भी डाला था, बट अगर आपको लगता है कि नमक इसमें थोड़ा सा कम है तो चेक कर लीजिए, इसके बाद आप इसमें नमक ऐड कर सकते हैं।
तो मुझे नमक थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने इसमें चौथाई छोटी चम्मच नमक और डाला हुआ है। एक बड़ा चम्मच हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे। चोखा जो होता है वो सरसों के तेल के बिना अधूरा अधूरा सा लगता है। तो एक चम्मच इसमें सरसों का कच्चा तेल ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है चोखे में। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा एकदम टेस्टी सा चोखा बनके तैयार है, जो कि हमने कुकर में बनाया है। आप देख सकते हैं कितनी झटपट बनके तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएँ, चाहें तो आप बाटी के साथ खाएँ, आपको बहुत पसंद आएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी।